कैसे हैं आप सब? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं कंचन आप लोग के साथ आज की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो है हरे प्याज दम आलू रेसिपी और साथ ही मैं शेयर कर रही हूँ मटर पूड़ी की रेसिपी। तो दोनों रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ इस वीडियो में तो आप लोग वीडियो को देखिए और ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे मैं पहले पूड़ी के लिए आटा लगा के रेडी करूँगी। तो यहाँ पे मैंने दूध का बर्तन लिया है, उसी में मैंने दो कप आटा और एक कप मैंने मैदा ऐड किया है। साथ ही टेस्ट के लिए हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं यहाँ पे काला जीरा या मंगरेल आप बोल सकते हैं जो मैं ऐड कर रही हूँ। और नमक को अच्छे से आटे के में मिला लेंगे, उसके बाद इसे हम पानी डालकर गूँथेंगे। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और साथ ही अच्छे से आटे को हम लगा लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी यूज़ करेंगे और यहाँ पे मैं दूध का बर्तन इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि उसमें दूध के बर्तन में थोड़ा सा मलाई या हल्का सा दूध अगर उसमें मिला के हम लोग आटे को गूँथते हैं तो आटा हमारा काफ़ी सॉफ्ट रहता है। तो अक्सर मैं दूध के बर्तन में ही जब भी रोटी बनाती हूँ तो दूध के बर्तन में ही मैं आटे को गूँथती हूँ। इससे रोटी बहुत ही सॉफ्ट बनती है। तो यहाँ पे मैं आटे को गूँथ ले रही हूँ। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आटे को एक सॉफ्ट डो बनाकर रेडी करेंगे। आटे को गूँथने के बाद थोड़ा सा हल्का सा ऊपर से पानी देकर इसे थोड़ा सा और हम मुलायम होने तक सॉफ्ट गूँथेंगे ताकि इससे बहुत ही सुंदर बाइंडिंग और इससे पूड़ी बहुत ही अच्छी फूल कर आएगी। तो इसलिए हम आटे को अच्छे से गूँथ लेने के बाद थोड़ा सा और हल्का सा पानी से हाथ को गीला करेंगे और फिर गीले हाथ से आटे को थोड़ा सा और मसलेंगे दो तीन मिनट तक और इसे हम कवर करके आधे घंटे के लिए साइड करके रख देंगे। और साथ ही हम मटर पूड़ी बना रहे हैं तो उसके लिए हम मटर को भी रेडी करेंगे। तो यहाँ यहाँ पे मैंने फ्रेश मटर लिया है एक बाउल भर के, इसे मैं पीस लूँगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी ताकि मटर को पीसने में थोड़ा सा हेल्प हो जाए। और यहाँ पे थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट मैं ऐड कर रही हूँ, हल्का दरदरा कूटा हुआ। और एक छोटी चम्मच खड़ा जीरा, चार पाँच यहाँ पे काली मिर्च।
तो अब हम हरे मटर को अच्छे से पीस लेंगे।
यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी फाइन मैंने इसका पेस्ट रेडी किया है। आप चाहें तो दरदरा भी रख सकते हैं अगर आपको क्रंचीपन थोड़ा सा दरदरापन अच्छा लगता हो तो। और ये मटर के पेस्ट को हम फ्राई करेंगे, हल्का सा इसे हम सोटे कर लेंगे। उसके लिए मैंने कढ़ाई पे थोड़ा सा तेल डाला है, एक चम्मच लगभग। तेल को हल्का गर्म हो जाने के बाद इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे, गोटा जीरा, और साथ ही हम यहाँ पे ऐड कर देंगे मटर के पेस्ट को और इसे मिलाकर हम फ्राई करेंगे जब तक मटर का पानी अच्छे से सोख ना जाए।
अगर आप नमक यूज़ करना चाहें तो इसी स्टेज पे आप नमक भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर जब आप मटर को पीस रहे हैं उस टाइम भी आप नमक यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी यहाँ पे पानी सूख चुका है मटर का और यहाँ पे मैं नमक ऐड कर दे रही हूँ। नमक को भी हम अच्छे से मिला लेंगे और इसे अच्छा सा जब तक इसका पानी ना सूख जाए तब तक मटर को हम इस तरह धीमी आँच में फ्राई करते रहेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं मटर का पानी एकदम से सूख चुका है, कलर भी हल्का चेंज हो चुका है। तो ये हमारा पूड़ी का स्टफिंग रेडी है, इसे हम अब ठंडा कर लेंगे और जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम हरे प्याज आलू दम की रेसिपी रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे लगभग मैंने तीन चम्मच सरसों का तेल ऐड किया है। तेल को गर्म हो जाने देंगे, फिर इसमें डालेंगे हम जीरा, एक तेज पत्ता, थोड़े से खड़े मसाले जिसमें दालचीनी, लौंग, इलायची है, साथ ही हरी मिर्च और यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ मैंने प्याज ऐड कर दिया है। इन सबको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और प्याज हल्का सॉफ्ट हो जाने के बाद यहाँ पे हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और चार पांच मैंने काली मिर्च को दरदरा कूट लिया है, वो भी मैं ऐड कर दूँगी। और अदरक लहसुन को थोड़ा सा हल्का सा फ्राई कर लेने के बाद यहाँ पे हम ऐड कर देंगे टमाटर और हरे प्याज के जो हल्के छोटे से वाइटनेस वाइट भाग रहता है उसको भी हम काट के यहाँ पे ऐड कर देंगे और इन सबको भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे सॉफ्ट होने तक। यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर देंगे। नमक को अच्छे से मिला लेने के बाद इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे दो मिनट तक कवर करके पकाएंगे ताकि प्याज टमाटर हमारा सॉफ्ट हो जाए। तो दो मिनट के बाद कवर हटा के हम इसको मिला लेंगे और इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैं ऐड कर रही हूँ हल्दी हाफ टी स्पून। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने ऐड किया है लाल मिर्च पाउडर और किचन किंग मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च और यहाँ पे मैंने ऐड किया है भुना हुआ जीरा पाउडर। आप चाहें तो गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो इन सारे मसाले को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अगर मसाला आपको नीचे से थोड़ा सा जलने जैसा लगे या सूख रहा है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए ताकि इससे काफ़ी सुंदर मसाला हमारा फ्राई होता है। इससे मसाले हमारे लटकेंगे नहीं और मसाले बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो यहाँ पे मसाले हमने फ्राई कर लिए हैं। थोड़ा सा पानी डाल के इसे मैंने कवर करके पकने के लिए छोड़ दिया था ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं। मसाले पक जाने के बाद यहाँ पे बॉईल किया हुआ आलू हम ऐड कर देंगे और मसाले के साथ आलू को भी हम अच्छे से मिलाकर फ्राई करेंगे। यहाँ पे हम ऐड करेंगे हरे मटर। तो हरे मटर को मैंने बॉयल नहीं किया है, फ्रेश मटर मैंने लिया है। आप चाहें तो बॉयल करके भी ले सकते हैं, क्योंकि हम इसे और पानी में दो तीन मिनट तक पकाएंगे, उसमें मटर हमारा पक जाएगा। इसी वजह से मटर को मैंने पका के नहीं लिया है। आप चाहें तो बॉयल करके ले सकते हैं।
मटर को भी अच्छे से मिला लेंगे आलू के साथ। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे हरे प्याज। यहाँ पे मैंने ढेर सारा हरा प्याज ऐड किया है, इसीलिए मैंने इसे हरा प्याज दम आलू का नाम दिया है। तो बस इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे हरे प्याज को भी हमने मिला लिया है तो पानी ऐड कर देंगे अपने अपनी ग्रेवी के अकॉर्डिंग जिस तरह आपको ग्रेवी रखना हो। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। पानी ऐड करने के बाद इसे हम कवर करके तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। फ्लेम हम मीडियम टू लो ही रखेंगे। और देख सकते हैं कवर हटने के बाद इसका कलर चेंज हो चुका है, काफ़ी अच्छे से पक चुका है, बहुत ही अच्छा सुंदर महक आ रहा है। अगर आपके पास कस्तूरी मेथी हो तो भी ऐड कर सकते हैं, उससे और भी ज़्यादा इसका अरोमा आता है, बहुत ही अच्छा। तो यहाँ पे ये सब्ज़ी हमारी पक चुकी है। यहाँ पे मैं हरे धनिया से इसे गार्निशिंग करूँगी तो हरे धनिया डाल के थोड़ा सा इसे मैं और थोड़ा सा पका लूँगी। ऊपर से फिर हरे धनिया के पत्ते से इसे हम गार्निशिंग करेंगे। तो बस ये हमारा सब्ज़ी भी रेडी है, हरे प्याज आलू दम की रेसिपी। और आगे चलते हैं हम लोग मटर की पूड़ी रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे आटे को थोड़ा सा और हम लोग मल लेंगे, अच्छे से गूँथ लेंगे। और यहाँ पे हम लोई रेडी कर लेंगे। आप अपने अनुसार बड़ा या छोटा जिस तरह आपको पसंद हो, आप पूड़ी के लिए आप बे, आप पूड़ी के लिए पेड़ा लगा के रख सकते हैं जिस तरह आपको पसंद हो। यहाँ पे एक एक सारे आटे से मैंने लोई अलग करके ले लिया है, जिसे आप पेड़ा भी बोल सकते हैं। और बस एक एक करके सारी पूड़ियाँ हम बना के रेडी करेंगे। यहाँ पे मैं दो तरह से आपको बना के बता रही हूँ। आप पहले पूड़ी की इस तरह मोटा शेप में आप पूड़ी बेल लें, उसके बाद स्टफिंग आप रखें मटर का स्टफिंग, और उसके बाद इस तरह थोड़ा थोड़ा करके चारों तरफ़ से इसको बंद करके इसे दोबारा बेल कर आप तलने के लिए ये हमारा रेडी है। और चाहें तो आप इस तरह पेड़ा बना लें, उसके बाद कटोरी का शेप दें, उसके बाद इसमें स्टफिंग डाल के इसको हम बंद करके इसको हम अच्छे से बेल लेंगे, उसके बाद इसको हम तलेंगे। तो ये मैंने दो तरह से बताया है, आप चाहें तो जो भी आपको इजी लगे आप उस तरह से बना सकते हैं। तो बस अब अब चलते हैं हम पूड़ी को तलने के लिए। तो यहाँ पे तेल मैंने रख दिया है कढ़ाई पे, अच्छा तेल अच्छा गर्म हो पूड़ी तलने के लिए। अगर आपको फुली फुली पूड़ी चाहिए तो तेल अच्छे से गर्म कर लीजिएगा। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म है, यहाँ पे हम पूड़ी को तेल पे ऐड कर देंगे और बस एक एक साइड से इसको हल्का हल्का तेल ऊपर से डालते हुए इसे हम हल्का सा प्रेस भी करेंगे ताकि पूड़ी हमारा अच्छे से फूल के आए। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से पूड़ी हमारा फूल के आया है और काफ़ी सुंदर देखने में लग रहा है क्रंची।
तो ये हमारा पीस पूड़ी, मटर पूड़ी भी बन के रेडी है। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए आलू दम या फिर प्याज आलू दम की रेसिपी के साथ मटर पूड़ी की रेसिपी, मटर पूड़ी को। तो ये रेसिपी आप लोग ज़रूर बताइएगा आप लोग को कैसी लगी ये दोनों रेसिपी। अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपनी सजेशन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोनों ही रेसिपी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी लगती है। गर्मा गर्म इसे आप खाइए और अगर विंटर का टाइम में अगर ये आप खाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है ये प्याज दम आलू की रेसिपी। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care yourself, love you all, thank you, thanks for watching.